हेलो फ्रेंड्स, आप सब में से बहुत से लोग जानना चाह रहे हैं कि Engin Altan का उनकी ex girlfriend के साथ ब्रेकअप कैसे हुआ। तो मैं आज अपनी इस वीडियो में आपको उसकी बिहाइंड का रीजन बताऊंगी और साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगी कि उनकी जो वाइफ हैं उनके साथ उनकी लव मैरिज थी या अरेंज, और ये दोनों किस तरह मिले और इनकी शादी कैसे हुई, इन सब बातों की फुल डिटेल बताऊंगी। अब ये जो मैं आप लोगों को पिक्चर दिखा रही हूँ ये Engin Altan की ex girlfriend की पिक्चर है। ये तुर्की की बहुत फेमस एक्ट्रेस हैं। Engin Altan इस एक्ट्रेस के साथ एज अ कपल पाँच साल तक रहे और इन पाँच सालों के दौरान तुर्की की इंडस्ट्री का ये बहुत ज़्यादा फेमस कपल रहा। ये लोग एक साथ घूमते फिरते थे, आउटिंग्स पे जाते थे और बहुत सी मूवीज और ड्रामास भी एक साथ कर चुके हैं। और एज अ कपल ये लोग अपनी पिक्चर सोशल मीडिया पे अपने फैंस के साथ शेयर करते रहते थे। ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा सिंसियर थे और लोग इनकी शादी की न्यूज़ का वेट भी कर रहे थे और Engin Altan ने बहुत मर्तबा इनको प्रपोज भी किया, लेकिन हमेशा उन्होंने Engin को इनकार ही किया कि अभी मेरा शादी का या बच्चे पैदा करने का कोई प्लान नहीं है, क्योंकि मुझे अपने कैरियर पर अभी मज़ीद फोकस करना है और मेरे कैरियर को लेके मेरे और भी ज़्यादा प्लान्स हैं। और बार बार नो सुनने के बाद Engin ने उनसे फाइनली बात की। दोनों की इस बारे में डिस्कशन हुई और दोनों ने डिसाइड किया कि हम लोगों को सेपरेट हो जाना चाहिए, हाँ, क्योंकि दोनों की थॉट्स बिल्कुल अलग थी और दोनों की रजामंदी से इनकी आपस में सेपरेशन हो गई। ब्रेकअप के बाद जब Engin Altan single हो गए तो तुर्की की इंडस्ट्री की बहुत सी लड़कियों ने इनको अप्रोच करना स्टार्ट कर दिया। वो जब भी आउटिंग पर जाते थे या वैसे ही कहीं निकलते थे तो बहुत सी लड़कियां उन्हें अक्सर ही घेर लेती थी, वो उनको अपना नंबर देती थी और बहुत सी लड़कियों ने उनको प्रपोज भी किया। फिर एक बार Engin एक चैरिटी इवेंट पे गए, वहां पर उनकी मुलाकात एक लड़की से हुई। वो जानती थी कि Engin बहुत बड़े स्टार हैं, लेकिन फिर भी उसने अपना इतना ज्यादा इंटरेस्ट शो नहीं किया। वो उनके साथ बिल्कुल नॉर्मली बिहेव कर रही थी और Engin को उनकी यही बात अट्रैक्ट कर गई और फिर Engin ने उस लड़की में अपना इंटरेस्ट शो किया और उसके साथ बातचीत स्टार्ट कर दी। और जब ये इनके साथ पहली डेट पर गए तो Engin ने उन्हें बता दिया कि मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन मुझे तीन बच्चे चाहिए। ये सुनकर वो हंसने लगी और इस बात पर उन्हें Engin बहुत ज़्यादा मासूम और क्यूट लगे। और फिर कुछ मुलाकातों के बाद Engin ने इनको प्रपोज कर दिया। फिर इसके बाद इन दोनों की शादी हो गई और अब इन दोनों के दो बच्चे हैं। और जैसा कि सब लोग जानते हैं कि Engin की ख्वाहिश तीन बच्चों की थी और लोग अब इनकी तीसरी गुड न्यूज़ का वेट कर रहे हैं और ये जानना चाह रहे हैं कि Engin की ख्वाहिश अब भी तीन बच्चों की है या फिर उनका इरादा चेंज हो गया है। तो I hope आप लोगों को मेरी आज की वीडियो भी अच्छी लगी होगी। और बहुत से लोग मेरे बारे में भी जानना चाहते हैं, वो मुझसे पूछते हैं कि आप अपने बारे में भी कुछ बताएं, तो मैं उन लोगों को बता दूं कि मैं पाकिस्तानी हूं, मैं इंडियन नहीं हूं, लेकिन मैं कनाडा में रहती हूं। और जो ये वीडियोस मैं आप लोगों तक पहुंचाती हूं, इसमें मैं, मेरी भाभी और मेरी सिस्टर हम सब मिलके इस पे वर्क करते हैं।
और आप लोग मुझे जितने भी कमेंट्स करते हैं वो मैं सब रीड करती हूँ, कोई ऐसा कमेंट नहीं है जो मैं रीड नहीं करती, लेकिन मैं आप सबको जवाब नहीं दे पाती। और कमेंट्स में जो आप मेरे साथ लिंक शेयर करते हैं वीडियो की ट्रांसलेशन करने के लिए, तो मैं उन सब पे भी वर्क कर रही हूँ और हम उन वीडियोस पे काम भी कर रहे हैं और सून मैं वो वीडियोस अपलोड भी करूँगी, क्योंकि हम लोग एडिटिंग भी खुद ही करते हैं तो इसलिए अपलोडिंग में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, क्योंकि हम चाहते हैं कि हम लोग ऐसी वीडियोस अपलोड करें जो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग भी हो और आपको पसंद भी आए, तो इसलिए एडिटिंग करने में हमें टाइम लग जाता है। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मैं जब भी वीडियोस अपलोड करूं आप लोगों को वो वीडियोस टाइम पे मिल जाएं। So thanks for watching.